Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि जोड़ों में दर्द रहता है, चाहे घुटने का दर्द हो, चाहे कमर का दर्द हो, या फिर आपकी मांसपेशियों में खिंचाव होता है, अकड़न जकड़न होती है, तो जॉइंट पेन से आराम दिलाने का बहुत ही बढ़िया ज़बरदस्त नुस्खा आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, आप यदि इसे कुछ दिन लेंगे ना तो आपको जोड़ों के दर्द से तुरंत ही राहत मिलेगी। अर्थराइटिस, गठिया की जो समस्या है, खासकर ठंड के मौसम में थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ठंड के मौसम में हम किस तरह से किन चीज़ों का सेवन करें, सारी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने लिया है गोंद। दोस्तों, पहले आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं, गोंद दो तरह के होते हैं। ये जो मेरे हाथ में जो गोंद देख रहे हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं, एक जो गोंद है <clears throat> जिसके दाने थोड़े छोटे-छोटे से हैं, इस गोंद को इस गोंद को हम लोग फ्राई करके खाते हैं, भून कर खाते हैं। आपने सुना होगा ठंड में गोंद वाले लड्डू खाए जाते हैं। हमारे घुटने की ग्रीस को बनाकर रखता है गोंद वाला लड्डू। तो आप ज़रूरी नहीं कि मीठे के साथ खाएं, मैं आपको दो तीन अलग-अलग तरीके बताऊंगी गोंद को खाने के। तो ये गोंद जो होता है दोस्तों, खासकर ठंड के मौसम में खाया जाता है। और ये जो गोंद है जिसे अभी मैं हाथों में उठा रही हूँ दोस्तों, ये है गोंद कतीरा। बड़े बड़े टुकड़े होते हैं। इस गोंद कतीरे को कभी भी तला नहीं जाता, भुना नहीं जाता है। इस गोंद को आप पानी में भिगा दें तीन चार घंटे या पूरी रात भर। सुबह उठेंगे ना दोस्तों तो ये पानी में इतना अच्छा फूल जाता है। और इस गोंद कतीरे को गर्मी के मौसम में खाया जाता है, यह पेट में ठंडक देता है। तो आज हम गोंद कतीरे का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, क्योंकि गोंद कतीरा ज़्यादातर गर्मी के मौसम में खाया जाता है, पानी में भिगाया जाता है। ये देखें, इतना गोंद कतीरा अगर आप भिगा देंगे चार टुकड़े, ये स्टील की जो कटोरी है ना, ये पूरी फूल जाएगी सुबह तक के। तो आज मैंने गोंद कतीरे को हटा दिया है, बहुत पहले वीडियो शेयर किया है। अभी सर्दियों का मौसम है, तो सर्दियों के मौसम में इस गोंद को कैसे खाएं, इसे बबूल की गोंद, कीकर की गोंद कहा जाता है। किसी भी ग्रोसरी शॉप में आपको खाने वाली गोंद आसानी से मिल जाएगी। भरपूर मात्रा में इसमें कैल्शियम होता है, हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा करती हैं ये गोंद। जब गोंद का सेवन किया जाता है ना दोस्तों, तो हमें जोड़ों के दर्द से तुरंत ही आराम मिलता है, हमारी नसों की कमजोरी को दूर करता है, हमारे शरीर को शक्तिशाली बनाता है गोंद का सेवन। खासकर ठंड के मौसम में इसका सेवन जरूर करें, पूरे महीने भर करें। बच्चों को भी दें, आप भी लें, घर के बुजुर्ग व्यक्ति को भी दें। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच घी डाला, बड़ा चम्मच भर के घी डाला है। हल्का सा घी गर्म हुआ, गोंद इसमें डाल दिया है। ये देखिए, तो गोंद जैसे पॉपकॉर्न होता है ना, बिल्कुल वैसे ही फूलने लग जाता है गोंद, और बहुत खाने में बहुत टेस्टी लगता है दोस्तों। आप कोई नाश्ता बनाते हैं, कोई जैसे आप लोग चूड़ा बनाते हैं, मिक्सचर बनाते हैं, उसमें भी तला हुआ गोंद डालें। आप नमकीन के रूप में यूज़ करें, आप दूध में डालकर पी सकते हैं, परंतु ठंड भर आप दो चम्मच गोंद का सेवन जरूर करें। हमारे यहाँ तो गोंद के लड्डू बनाए जाते हैं दोस्तों ठंड में खासकर।
और ये हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है दोस्तों, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। छोटी मोटी बीमारी, सर्दी, खांसी, जुकाम में तो इतना फ़ायदेमंद है। आप यदि सर्दियों के मौसम में गोंद वाला दूध पियेंगे तो दोस्तों, और साथ ही साथ हृदय रोग के खतरे भी कम होते हैं, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है और हार्ट की जो बीमारी है दोस्तों उससे हम बहुत हद तक के बच सकते हैं, क्योंकि गोंद जो होता है ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। छोटे मोटे इन्फेक्शन ऐसे ही दूर होते हैं। सबसे बड़े फायदा है दोस्तों गोंद का सेवन जब दूध के साथ किया जाता है ना दोस्तों, तो यह हमारी शारीरिक कमजोरी को दूर करता है, शारीरिक दुर्बलता दूर होती है और साथ ही साथ खून की कमी को भी दूर करता है। जिन लोगों के शरीर में खून की कमी है उन्हें गोंद और दूध का सेवन जरूर करना चाहिए। यहाँ तक के दोस्तों इसे खाने से आपको तुरंत ही ताकत मिलेगी, खून में वृद्धि होगी, हार्ट अटैक का खतरा भी टल जाता है यदि गोंद का सेवन करेंगे तो। वजन को घटाने में मदद करता है क्योंकि गोंद खाने से हमारा मेटाबॉलिज्म बढ़ता है और इसमें ढेर सारा फाइबर होता है। इसे खाने से पेट हमारा लंबे समय तक भरा रहता है और हमें वजन को कम करने में आसानी होती है। मुंह के छाले के लिए, टॉन्सिल के लिए बहुत फायदेमंद है गोंद और साथ ही साथ हमारे शरीर को हाइड्रेट करता है। तो दोस्तों अगर आपको इस गोंद को दूध के साथ खाना है, ये बहुत क्रिस्पी हो गए हैं, जैसे ही मैंने इन्हें घी में भून लिया है, तल लिया है, आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। थोड़ा सा इसे कूट कर दूध में डालें, ऐसे बड़े-बड़े टुकड़े डालेंगे ना तो आपको मज़ा नहीं आएगा। हल्का सा कूट लें, पाउडर ना बनाएं, हल्का सा कूटें। गर्म दूध में डालना है, दूध में आप चाहें तो थोड़ा सा गुड़ डालें, मीठा कर सकते हैं दूध को, और मीठे दूध में, गरम-गरम दूध में गुड़ इसे लें, रात के समय लें, नींद अच्छी आएगी, शारीरिक कमजोरी दूर होगी, थकान दूर होगी। सुबह उठकर आप ताजगी और फुर्ती महसूस करेंगे दोस्तों, इतना ज़्यादा फायदेमंद है। तो चलिए चलते हैं, अब दूध को अच्छी तरह से उबाल लेते हैं और गर्म दूध में ही आपको डालना है यहाँ पर गोंद। जोड़ों का दर्द आपको पता ही नहीं चलेगा, पुराने से पुराना जो घुटनों का दर्द है ना दोस्तों, या कमर का दर्द है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपको रात को पियेंगे, आपका आपको नींद अच्छी आएगी, आपका स्ट्रेस कम होगा, आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम इस घरेलू उपाय से बहुत आसानी से ठीक हो सकती है। किसी भी किराना दुकान में आपको ये मिल जाएगा दोस्तों। औषधि गुणों से भरपूर होता है और खासकर ठंड के मौसम में ही ये दिया जाता है, तो इम्यूनिटी भी बूस्ट होगी, आपका स्टेमिना बढ़ेगा और आपके लंग्स के लिए भी बहुत फायदेमंद है। और ये देखिए, तो मैंने इसमें ये गोंद जो मैंने कूट के रखा है, दो बड़े चम्मच भरकर आपको डालना है। बलगम की समस्या से भी आपको छुटकारा मिलेगा, कफ की समस्या भी दूर होगी। तो इस तरह से आप चाहें तो पूरे गोंद को तल के रख लें, जैसे मैंने फ्राई करके रखा है, दो चम्मच डालते जाएं, बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा आप नमकीन रूप में भी खा सकते हैं इसे, अभी आगे वीडियो में बता रही हूँ। डायबिटीज़ के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। जोड़ों में मजबूती आएगी, हड्डियों में जो दर्द रहता है वह बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा, हड्डियाँ आपकी मजबूत होंगी। गोंद खाने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं दोस्तों।
यदि लंबे समय तक जमा बने रहना चाहते हैं ना तो गोंद और दूध का इस्तेमाल ज़रूर करें। नमकीन गोंद कैसे बनाना है दोस्तों? गोंद को फ्राई कर लेना है, कढ़ाई में घी डालना है, थोड़ा सा जीरा डालना है आपको, और जीरा डालने के बाद आप डालेंगे एक सूखी लाल मिर्ची, थोड़ी सी करी लीव्स, जिसे कि मीठा नीम कहा जाता है, कढ़ी पत्ता कहा जाता है, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। करी लीव्स आप देख सकते हैं मैंने अच्छी ज़्यादा सी डाली है, करी लीव्स डाली है, बिल्कुल ताज़ी ताज़ी मीठे नीम की पत्तियां हैं। और इसके बाद यहाँ पर मैं डालूंगी मखाना। मखाने, गोंद और दूध का सेवन तो दोस्तों सोने पे सुहागा है। इसे अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें, नाश्ते में लें, जब भी चाहें आप ज़रूर लें। मखाने को 10 मिनट तक के घी में इसी तरह से ड्राई रोस्ट करना है। जब यह सिक जाए इसके बाद आपको फ्राई किया हुआ गोंद इसमें मिलाना है। बड़ा टेस्टी लगता है दोस्तों, मैं हमेशा डब्बे में बना कर रखती हूँ। थोड़ा सा आप चाहें तो काला नमक या सादा नमक डालें, थोड़ा सा हल्दी, आप लाल मिर्च खाते हैं या काली मिर्च खाते हैं ज़रूर डालें। काली मिर्च भी ठंड के मौसम में बहुत अच्छी होती है और वो डालें। आप चाहें तो और टेस्टी बनाने के लिए कोई चाट मसाला, मैगी मसाला आप डाल लें ताकि थोड़ा टेस्टी लगे। एक पाउच मैगी मसाले का डाल दिया है और बस ये तैयार है हमारा मसालेदार मखाना रोस्ट किया हुआ। और इसमें हम मिलाएंगे मुट्ठी भर गोंद, इसे भी नाश्ते में शामिल करें। तो दूध के साथ ले सकते हैं। जो डायबिटिक पेशेंट हैं वे दूध में गुड़, चीनी कुछ भी ना डालें, ऐसे ही दूध में लें या नमकीन रूप में भी ले सकते हैं, परंतु इसका सेवन आप जरूर करें। आपके जोड़ों का दर्द, मांसपेशियों की ऐंठन बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी दोस्तों, इतना फायदेमंद है। तो हर एज ग्रुप वाले इसे ले सकते हैं। ये देखिए नमकीन गोंद मखाना भी हमारा बनकर बिल्कुल तैयार है, जो कि आपको फुर्ती ताजगी देगा, आपकी अनिद्रा की बीमारी, थकान, कमजोरी को दूर करेगा, खून की कमी दूर होगी, साथ ही साथ कैल्शियम की कमी भी दूर होगी। महिला, पुरुष, बच्चे सभी कुछ इस, लोग इसे ले सकते हैं, ये बहुत ही फायदेमंद है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है? वीडियो अच्छा लग रहा है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। साथ ही साथ गोंद मखाने दूध का सेवन आप लोग जरूर करें, बहुत ही फायदेमंद है। आप चाहें तो गोंद के लड्डू भी खा सकते हैं।